हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting and most important video. और जैसे कि सभी लोग जानते हैं यहाँ पर Play Integrity जो है फेल्ड हो चुका है, ठीक है, जो की बॉक्स है वो रिवोक हो चुका है। तो यहाँ पर अभी जो है यूरी की तरफ से हमारे को एक वैलिड की बॉक्स जो है मिल चुका है। फाइनली सब कमाल यूरी ने कर दिया है। तो यहाँ पर हमें एक वैलिड की बॉक्स जो है मिल चुका है। तो यहाँ पर जो है Play Integrity आप सक्सेसफुली पास कर सकते हो इन चेक्स को। तो चलो फटाफट मैं यहाँ पे आपको प्रोसेस बताता हूँ without any wasting of time. Let's begin. तो ओके, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, मैं कुछ मॉड्यूल्स देता हूँ, उन मॉड्यूल्स को आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको इसका एक ही जिप दे दूंगा, इस जिप के अंदर सारे मॉड्यूल्स मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हो play integrity, tricky store, tricky store add on और यहाँ पर इंटीग्रिटी बॉक्स, ये जो है एडिशनल मॉड्यूल है, इसको आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, लेकिन डाल लोगे तो बेटर रहेगा, रूट वगैरह हाइड करने में हेल्प करेगा। उसके बाद यहाँ पर जाइजिक्स नेक्स्ट, तो ये सारे मॉड्यूल्स लगेंगी और एक एक्स्ट्रा जो है की बॉक्स फाइल लगेगा। जैसे कि आप देख सकते हो ये यूरी की तरफ से ये की बॉक्स अभी उन्होंने प्रोवाइड करा है, जस्ट अभी उन्होंने प्रोवाइड करा है। तो ये की बॉक्स की फाइल आपको जिप मिलेगी, उसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो ये सारे फाइल्स जो हमारे टेलीग्राम के ऊपर आपको मिल जाएंगी, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। तो चलो प्रोसेस के ऊपर आ जाते हैं। करना क्या आपको, सबसे पहले अपना magisk kernelsu a patch जो भी है उसको ओपन कर लो। ये मैंने ओपन कर लिया। मॉड्यूल्स पे आओ, मॉड्यूल्स पे आने के बाद आपको करना क्या है, इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज पे आओगे। सबसे पहले तो सारी चीज़ें खाली कर लेना, अगर आपने कुछ इंस्टॉल करके रखा होगा तो, ठीक है, सब कुछ रिमूव कर लेना। उसके बाद इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज पे क्लिक करोगे और यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप एक एक मॉड्यूल आपको फ्लैश करना है। सबसे पहले जाइजिक्स नेक्स्ट को सिलेक्ट करोगे, ओके कर दोगे, ठीक है, इसको फ्लैश होने दो। उसके बाद बैक आ जाओ, फिर install from storage, next module आपको फ्लैश करना है ट्रिकी स्टोर, ये मैंने सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद बैक आ जाओगे, उसके बाद फिर से आओगे tricky store add on, next module select हो गया, ओके, सक्सेसफुली ये भी हो गया। उसके बाद बैक आऊँगा, इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज, उसके बाद यहाँ पे फ्लैश करूँगा Play Integrity Fix, ओके, इसको भी फ्लैश कर दिया। अब बैक आ जाऊँगा, फिर से इंस्टॉल पे आऊँगा और लास्ट मॉड्यूल इंटीग्रिटी जो बॉक्स है उसको फ्लैश कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर इंटीग्रिटी बॉक्स फ्लैश करने के बाद जो है यहाँ पर हमें इसको रीबूट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये मेरे को रीडायरेक्ट करेगा, ओके। तो यहाँ पर हमें रीबूट पे क्लिक कर देना है। ओके, जैसे कि आप देख सकते हो फ़ोन हमारा बूट हो चुका है, इसको अनलॉक कर लेते हैं। ओके, अनलॉक करने के बाद स्टेप टू के ऊपर आते हैं। तो यहाँ पर अगेन हम चलते हैं मैजिस्क के ऊपर, kernelsu होगा तो kernelsu, ए पैच होगा तो ए पैच। मॉड्यूल्स पे आते हैं, तो देख पा रहे हो सारे मॉड्यूल सक्सेसफुली फ्लैश हो चुके हैं जो मैंने बोला था वो। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना है आपको, एक एप्लीकेशन डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना, K S U web U I, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। ओके, नेक्स्ट स्टेप क्या करना है आपको, ट्रिकी स्टोर करके रहेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। ट्रिकी स्टोर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मैं जो जो स्टेप्स बता रहा हूँ केयरफुली आपको देखना है। सबसे पहली चीज़ थ्री डॉट्स पे क्लिक करोगे, यहाँ पे सिलेक्ट ऑल पे टैप करोगे, देन अगेन थ्री डॉट्स पे क्लिक करोगे, डिस सिलेक्ट अननेसेसरी पे क्लिक करोगे, अगेन थ्री डॉट्स पे क्लिक करोगे, अब मेन मुद्दा आता है की बॉक्स का। यहाँ पर आपको जो है ऑप्शन दिख रहा है, की बॉक्स पे क्लिक करोगे, यहाँ पे वैलिड पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर जो है नो वैलिड की बॉक्स बोलेगा। लेकिन आपको करना क्या है, की बॉक्स पे क्लिक करके कस्टम पे क्लिक करना है। कस्टम पे क्लिक करके आपको वो डायरेक्टरी सिलेक्ट करनी है जहाँ पर आपने की बॉक्स रखा था। अब मैंने कहाँ रखा है वो की बॉक्स, मैं आपको दिखाता हूँ। तो वो की बॉक्स जो है मेरा पी I F के अंदर आ, नहीं, की बॉक्स के अंदर रखा था। ये देखो की बॉक्स, तो ये रहा एक्स एम एल फाइल। अब मैंने जैसे कि बोला था आपको वेट दिखा देता हूँ। यहाँ पर आगे फाइल मैनेजर में की बॉक्स, ये जो फाइल है ये जिप के फॉर्मेट में रहेगी। एक्सट्रैक्ट करोगे, एक्सट्रैक्ट करने के बाद उसमें एक्स एम एल फाइल रहेगी। एक्सट्रैक्ट करोगे तो एक्स एम एल फाइल निकलेगी, एक्सट्रैक्ट करना है। उसके बाद वही एक्स एम एल फाइल यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। समझ की बात, फिर से दिखा रहा हूँ। ओके, यहाँ पे आ गया। ओके, यहाँ पे आ गए। ट्रिकी स्टोर पे आना है सबसे पहले। ट्रिकी स्टोर पे आने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट ऑल कर दोगे, फिर डिससेलेक्ट अननेसेसरी कर दोगे। उसके बाद फिर से थ्री डॉट पे क्लिक करके की बॉक्स पे क्लिक करोगे, फिर कस्टम पे क्लिक करोगे, मतलब कस्टम की बॉक्स हम यहाँ पे सिलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, डायरेक्टरी के ऊपर आऊँगा, ये पी I F के अंदर नहीं, पी I F के अंदर नहीं रखा था मैंने, वो की बॉक्स के अंदर रखा था, ये रहा, सिलेक्ट कर दिया। देखो custom key box set successfully हो गया। उसके बाद फिर से थ्री डॉट्स पे क्लिक करोगे, सेट सिक्योरिटी पैच पे क्लिक करेंगे, गेट सिक्योरिटी पैच डेट पे क्लिक करेंगे तो फेचिंग बोल रहा है। ये जैसे ही डन होता है सेव पे क्लिक करोगे, यहाँ पे सेव यहाँ पे सक्सेसफुली आ चुका है। देन नेक्स्ट स्टेप, यहाँ पे सेव पे क्लिक करूंगा। ओके, तो वेट करना है, यहाँ पे डॉट टी एक्स टी फाइल यहाँ पे कन्फिग हो जाएगा। ये देखो config saved to T X T file हो गया। बैक आ जाओ पूरा, अब कुछ नहीं करना है, पूरा बैक आ जाना है। अब सीधा play integrity A P I checker पे आता हूँ और यहाँ पे टैप करता हूँ तो आप देखोगे कि आपका play integrity, strong integrity, basic integrity, device integrity सब पास हो गया ना चुटकी में। और एक इंपॉर्टेंट बात, जिनका फ़ोन रूट नहीं है उनके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, आ, उनको सिर्फ अपने कस्टम रोम के अंदर मिसलिनियस ऑप्शन मिलेगा। उस मिसलिनियस ऑप्शन के अंदर जाके आपको सिर्फ जो मैंने ये की बॉक्स दिया यूरी की तरफ से एक्सएमएल वाला जो की बॉक्स है, आई मीन ये एक्सएमएल फाइल जो है वो लोड करनी है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में जो है डाल दूंगा, देख लेना आप। चलो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन दबा लेना, और भी इंटरेस्टिंग स्टफ आपको मिलते रहेगा इसी चैनल के ऊपर। तगड़े तगड़े रूटिंग और रोम बूटिंग से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस आगे भी देखने को मिलेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you guys, good bye, take care. Please video को लाइक, नीचे हाइप और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना, और हमारा टेलीग्राम चैनल और ग्रुप दोनों ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर मैं जो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फाइल्स वगैरह भी प्रोवाइड करते रहता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you guys, good bye, take care.